तो आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं हमारे A.O. Smith के Z1 Hot UV Water Purifier की एक इंडेप्ट रिव्यू। तो लेट्स गेट स्टार्टेड नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अवनीप और आप देख रहे हैं टेक रोजाना जहां हम बात करते हैं उस टेकनोलोजी की जिसे हम यूज करते हैं रोजाना तो मैंने मेरे लिए चूज किया था एक UV Water Purifier क्योंकि UV टेकनोलोजी ही मेरी रिक्वायर्मेंट्स के अनुसार पूरी तरीके से सही तरीके से सुटेबल थी तो अगर आप भी जानना चाहते हैं कि आपकी requirement के नुसर कौन से technology का water purifier आपको लेना चाहिए तो उसके लिए हमने बनाया है एक वीडियो जिसके link में यहां दे रहा हूँ तो वो आप जाकर देख सकते हैं जहां से आपको मिलेगी मदद आप डिसाइड करने में कि आपकी requirement के नुसर कौन सा technology वाला water purifier आपको लेना चाहिए तो जैसा कि आप जानते हैं मैंने लिया था मेरे requirement के नुसर एओ समित का Z1 hot UV water purifier तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे उसके in-depth review के बारे में तो हम बात करेंगे उसके कुछ पहले हम बात करेंगे उसकी खासियतों के बारे में कि उसमें कौन सी चीज ऐसी थी जो मुझे अच्छी लगी और उसके बाद हम बात करेंगे कि उसमें कौन से ऐसे points हैं ज आइट और ब्लैक का जो कॉम्मिनेशन कंपनी ने दिया है, वो किसी भी तरह की किचन के अंदर अगर आप इसको फिट करेंगे, तो आपकी किचन के इंटेरियस के साथ में बहुत अच्छे से कॉम्प्लिमेंट करेंगा, जो इसकी दूसरी खासियत है, वो है इसका जो प्यू इसके अंदर दिया गया एक नाइट असिस्ट का फीचर, और पहले जब मैंने इसके बारे में सुना था, तो मुझे लगा था ये किसी तरह का एक पार्केटिंग गिमिक है, लेकिन जब से मैं इसको यूज कर रहा हूं, तो प्रैक्टिकल ही मैंने अनुभव किया, कि जो न बहुती कन्वीनियंट और बहुती यूश्फफुल फीचर है, अगली जो इसके खासियत है, वो इसका बढ़ा टैंक, इसके अंदर हमें मिल जाता है एक 10 लीटर का टैंक, जो कि कंपेर करें हम दूसरे वाटर पिरिफायर से, तो उसमें जनरली हमें 7 से 8 लीटर का टैंक द मिलता है, दूसरा बात करें, इसके अंदर जो वाटर आउटलेट के अंदर जो फ्लैप्स दिये गए हैं, जिससे हम पानी को डिस्पेंस करते हैं, वो फ्लैप्स जो है, वो काफी वाइड भी दिये गए हैं, और काफी बड़े भी दिये गए हैं, जिससे आपको कन्वीनिय इसमें दी गई है वो तो इस डीप ट्रे के हमें दो फायदे मिलता है बिसवादा है कि जब हम पानी ले रहे हैं तो अगर उसमे से कुछ पानी नीचे गिर भी जाता है तो वो सिदा अपके डीप ट्रे में गिरता है जो की रिम्यूवेबल है आप उसको बाद में खाली कर सकते हैं तो आपका नीचे का जो surface है वो गंदा नहीं होता है पहली चीज दूसरी चीज इससे एक convenience हमें है मिलता है कि जब हम पानी ले रहे हैं तो हमारा glass या हमारी bottle जो है इस tray के उपर place कर सकते हैं और फिर tap को चालू कर सकते हैं तो हमें उस चीज को उठा के नहीं रखना पड़ता और वो हमारे लिए convenience मिल जाता है और अगर आप इसको wall mount करते हैं तो इसके अंदर आप जो dip tray है वो तकरीबन एक से दो लिटर तक hold कर सके इतना weight holding उसकी capacity भी है अगली जो चीज है जो सबसे important चीज होती किसी भी water filter के purifier के अंदर वो होते हैं उसके filters तो इसके अंदर हमें मिलते हैं five stage filtration process तो उसके अंदर जो सबसे पहली चीज मुझे अच्छी लगी वो लगी कि company ने इसके अंदर दिया है एक pre filter तो जो pre filter इसमें हमें मिलता है वो एक 10 micron size का filter है और इसके जो candle है वो काफी thick मिलती है और एक अच्छी quality की इसमें हमें candle मिलती है तो वो चीज मुझे बहुत अच्छी लगी और मेरा ऐसा मानना है कि आप कोई भी किसी भी company का water purifier ले अगर उसके अंदर एक pre filter आपको मिल जाता है तो वो आपकी water purifier की जो cartridges है उसकी life को कुछ हद तक बढ़ा देता है क्योंकि काफी गंदगी को वो पहले ही रोक लेता है तो बाकी के जो filters है आपके वो clock होने से बच ज जाएंगे तो उसको आपको change ही करना पड़ेगा यानि कि आपको खर्चा करना पड़ेगा लेकिन pre filter क्योंकि clock भी हो जाए उसके बाद आप उसको खोल के 2-3 बार तक जो है उसको साफ करके reuse कर सकते है तो वो एक बहुत अच्छी चीज है pre filters के लिए और क्योंकि इसमें मिलत है वो तकरीबन 5 माइक्रोन तक का size का filter हमें मिलता है लेकिन ए उसमें जो sediment filter दिया है वो एक 1 माइक्रोन का sediment filter है तो वो भी बहुत अच्छी बात है कि काफी हग तक उसका जो filter है वो काफी छोटे छेद वाला है तो काफी गंदगी को वहाँ पे रोक लेता है तो ये बहुत ह अच्छी फ्रीचर है इसकी water purifier की अब अगला जो इसका filter है वो है silver activated post carbon filter तो इस filter की एक खासियत है कि क्यों ये activated carbon तो ही तो इसके लिए जो पानी के अंदर जो घुलन शुदियां होती है उसको तो ये filter करी लेता है साथ ही क्यूंकि इसमें company ने silver को भी include किया है तो उससे जो हमारे पानी का जो टेस्ट है वो भी enhance हो जाता है और ये चीज मैंने feel किया है आप पानी को मैंने जब इसके पानी को बिना filter के पीके देखा तो उसके अंदर पानी के अंदर एक तो क्लोरीन का टेस्ट हमें मिल रहा था मुझे और साथी उसके अंदर एक थोड़ा सा तिखा नहीं कर सकता क्योंकि ये जब आप अनुबव करेंगे आप खुद experience करेंगे तो ही आप उसको समझ पाएंगे बट इसका जो पानी का जो आउटपूट है उसका जो टेस्ट है वो काफी smooth और soothing है तो ये चीज बहुत अच्छी लगी मुझे इसके silver activated post carbon filter की वाजा से उसके ब हखने नहीं तो क्वेर्पी निउसट्र के और ऑर वाटर प्यूरिफाएर्स के अंदर जो वी ऴी乾र आता है उसकी किसिंग आती है वो एलुमिनियम से बंच होती है जिसको एक चुश कम्पनी जो सब्सकर अनुड़ाइस कर देती है को कुछ कम्पनी जो सब्सकर प्यु तो उसके अंदर एल्यूमिनियम के कुछ पार्टिकल उसमें मिल जाते हैं जो कि हमारे हेल्थ के लिए अच्छे नहीं होते हैं तो यह एक बहुत ही अच्छा advantage हमें इसमें मिलता है कि stainless steel का UV filter हमें इसमें मिल रहा है और एक चीज जो इसमें मुझे अच्छी लगी वो यह है कि इसके अंदर हमारे जितने भी filters दिये गए हैं चाहे वो आपका UV filter हो, चाहे sediment filter हो और चाहे आपका post activated carbon filter हो उसको जब भी हमें change करने की जरुत होगी तो उसके लिए हमें purifier के अंदर एक indicator light दी गई है जो कि glow करने लगेगी ताकि हमें पता चल जाए कि हमें इसको change करने की जरुत है और यह light भी जो है वो glow करेगी जब तकरीबन इस filter की 10% की life बाकी होगी तो यहने कि light glow करने के बाद ऐसा नहीं कि आपको तुरंत करने की जरुत है आपको एक थोड़ा certain period of time भी मिल जाएगा जिसके अंदर आप service को schedule करा सकते हैं और फिर उसके technician को आप बुला सकते हैं तो एक ओर time gap भी हमें मिल जाता है तो यह चीज मुझे बहुत अच्छी इसमें लगी और साती इसके अंदर जो UV filter है उसका on जब UV filter on होता है तो उसका indication के भी हमें light मिल जाती है तो वो भी एक बहुत अच्छी चीज इसमें मुझे लगती है और जो इसमें last filter हमें मिलता है वो मिलता है एक ultra fine stainless steel filter तो यह जो filter है यह काम आता है जो हमारा इसके अंदर hot UV का feature दिया है तो पानी जो गरम होता है तो गरम होने किया तो उसमें कुछ scales बन जाते हैं तो उसको filter करने के लिए इसमें एक stainless steel का filter भी मिल जाता है गरम पानी को filter करने के लिए तो वो भी है कि इसका बहुत अच्छा advantage है अब इसमें एक जो चीज मुझे बहुत ही minor सी चीज है लेकिन मुझे बहुत ही effective लगी बहुत ही अच्छा feature लगा वो यह कि इसकी जितने भी filters हैं उसके अंदर पानी का जो inlet है वो filter के नीचे की तरफ से दिया गया है और पानी का जो outlet है वो filter के उपर की दरफ से दिया गया है तो आप सोच रहे होंगे कि इस से फरक क्या पड़ता है तो इसका बहुत ही simple सा reason है इसके फाइदे जो हैं कि अगर आप पानी का आउटलेट उपर से देते हैं तो जनरली पानी ग्रैविटी की वज़े से फिल्टर में से बहुत ही जल्दी से नीचे उतर जाता है और नीचे से बाहर निकल जाता है तो पूरी तरीके से फिल्टर हुआ के नहीं उस चीज की गैरेंटी हमें नहीं नहीं लेकिन अगर आपने पानी को नीचे से इंपुट किया है तो ग्रैविटी उसको रोक के रखती है इसके लिए जब तक पानी पूरी तरीके से फिल्टर में से पास ना हो जाए अच्छे से टाइम लेके तब तक ऊपर से पानी बाहर नहीं आता तो जो फिल्टरेशन प्रोसेस हमें मिलती है वो एक बहतर तरीके से फिल्टर हुआ पानी हमें इसमें से मिलता है तो यह भी एक बहुत अच्छा पॉइंट मुझे लगा इस यूई फिल्टर इस वाटर प्यूरिफायर के बारे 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 और अब बात करते हैं इसके सबसे बेस्ट यूएस्पी की याने की इसका जो हाट यूवी हाट वाटर का जो फीचर इसमें दिया है तो A.O. Smith जो है वो बिजिकली वर्ल्ड की सबसे बड़ी कंपनी है वाटर हीटर बनाने में तो A.O. Smith ने बहुत ही स्मार्ट मूव किया है कि तो जो इसका हीटिंग एलिमेंट की टेकनलोजी है उसको उन्होंने इंकॉर्परेट कर दिया है वाटर हीटिंग के साथ में और इसके लिए हमें इसके अंदर वाटर प्यूरिफिकेशन के साथ में एक हाट वाटर का फीचर मिल जाता है जो कि मुझे लगता है कि एक बहुत ही कंपनी की तरफ से एक स्मार्ट मूव है क्योंकि यह जो फीचर है बहुत ही कंविनेंट है स्पेशली अगर आपको गरम पानी पीने की आदत है या आपको ग्रीन टी पीने की आदत है या आपके घर में अगर छोटे बेबीज है उनके लिए बेबी फूड बनाते हैं और उसके अलावा बहुत टाइम पे किचन के अंदर जब लेडीज खाना बनाती है तो काफी आइटम्स ऐसी होती है जिसके अंदर उनको गरम पानी की भी ज़रत होती है तो उन सब चीज को उस सब सिनेरियो के दौरान यह फीचर जो है बहुत ही कनवीट आपको फील होता है कि आपको पानी करने के लिए नाव बरतन लेना पड़ता है नाँ जाता है तो वह सारा हैसल आपका इसमें से निकल जाता है simply एक button को आप tap करते हैं और आपको दो settings के उपर आपको 45 degrees और 80 degrees दोनों के उपर गरम पानी मिल जाता है तो it's really a very convenient feature और आप जब उसको use करना start करेंगे तो आपको feel होगा कि कितना फाइदा कितना ease आपकी इसके अंदर आपकी daily life के अंदर आ जाता है इस feature की वज़े से तो इसके अंदर अगर हम बात करें तो इसके अंदर जैसे मैंने का दो heat settings पे में पानी मिलता है और अगर आपको 45 degrees पे पानी गरम हम करते हैं तो लगबग normal water 27-28 degrees के पानी को 45 तक heat करने में ये लगबग 2 minute और 15 second का समय लेता है जबकि अगर आप उसी 27 degree के पानी को 80 degrees तक गरम करते हैं तो इसको तकरीबन 6 minute का समय लगता है और अगर पानी को आपने 45 degrees पे heat किया हुआ है तो 45 से 50 degree का पानी अगर है तो उसको heat करने के 80 degrees पे अगर आप ले जाता है तो तकरीबन 3 से 4 minute के अंदर ये heat कर देता है तो बहु 800 ml का टेंग है तो उसी आप से देखा जाए तो बहुत ही convenient और बहुत ही रियली इसका सब जो सबसे बेस्ट पॉइंट है वो यही है कि इसके अंदर जो hot water का feature है वो क्योंकि आपको market में और कोई भी water purifier ऐसा नहीं मिलेगा जिसके अंदर आपको ये feature मिलता हो तो रियली इस इस दे बेस्ट फीचर ऑफ दिस water purifier और हाँ इसके अंदर गरम पानी के अंदर इन्होंने चाइल लॉक का फीचर दिया है वो भी मुझे बहुत अच्छा लगा safety point of view से काफी conveniently वो चाइल लॉक काम करता है तो आपको एक अच्छी safety भी मिल जाती गरम पानी से स्पेशली और हाँ इसमें एक चीज और आपको बताना चाहूँगा कि अगर एक बर आपने इसमें पानी गरम कर दिया और उस पानी को अपने यूज नहीं किया तो इसका एक और बढ़िया चीज मुझे लगी कि जो इसका water का temperature heat loss जो है वो काफी कम है मतला अगर मैं पानी को गरम कर द तो आप उसको easily conveniently use कर पाते हैं अब बात करते हैं इसकी कुछ कमियों के बारे में याने कि इसके cons के बारे में तो जो सबसे पहली चीज इसके अंदर मुझे अच्छी नहीं लगी वो यह थी कि जो इसका ऊपर जो टैंक है हमारा water storage tank उसका जो टॉप का cover दिया गया है उसको इन्हों ने वही soft plastic से बनाया है तो मुझे ऐसा लगता है कि वो plastic soft की जगा एक hard plastic हो सकता था और specially उसके अंदर एक click lock जैसे जो caps आते हैं covers आते हैं जो एक click के साथ lock हो जाते हैं वैसे click के साथ इसका top जो cover है वो lock होता तो बहुत अच्छा रहता क्यूंकि एक चीज मैंने इसमें ये महसूस किये कि इसके जो top का cover है front की तरफ से अगर उस पे आपका क्यूंकि gas हमारे kitchen में हमारी gas भी होती है और उसमें से heat भी निक जो है इनोंने एक foam की padding दी है जिसकी वज़े से जो है वो tank तो हमारा सील रहता है लेकिन ये चोटी सी चीज मुझे लगी कि इसका top cover था वो एक hard plastic का हो सकता था था कि ये heat की वज़े से उसमें flex नहीं आए और उसको lock करने के लिए click lock वाला mechanism होता तो और जाधा better protection शायद हमे मिल जाता है तो ये एक चीज मुझे इसमें पसंद नहीं आई दूसरी जो इसमें एक चीज मुझे पसंद मुझे अच्छी नहीं लगी वो यह है कि जो इसका tank है उसको आप पूरी तरीके से खाली करते हैं उसके बाद भी इसके अंदर थोड़ा पानी बच जाता है तो चीज में के अंदर तो कोई प्रॉल्बम नहीं है आप डे तुड़े यूज करते हैं लेकिन लेट से आथ किसी दस पंदर दिन के लिए कहीं भार गुमने जा रहे है थो फालीडे पे जा रहे है या किसी कुछ लंबे समय के लिए आप कहीं वेकेशन पे जा रहे हैं तो उस इस case के अंदर अगर आपको इसको खाली करना होका, especially अगर आपने उसको वाल मॉंट कर रहा है, तो थोड़ा सा मेरको यह फिलो का इसका टैंक को पूरी तरीके से खाली करना, थोड़ा सा problematic है उसको आपको थोड़े extra efforts डालने पड़ते हैं उसके tank को खाली करने के तो यह एक चीज मुझे इसमें पसंद नहीं आई जो कि company को उसको मुझे लगता है कि उसको address करना चाहिए तीसरी चीज जो इसमें मुझे अच्छी नहीं लगी वो है जैसे हमने पहले बात किती इसके dip tray के बारे में तो dip tray के काफी advantages तो हमें मिलते ही है लेकिन साथ ही साथ में उसकी वज़े से हमें कुछ disadvantage भी मिलता है तो सबसे बड़ा disadvantage यह है कि अगर आपको आपके घर पे एक मटका यूज करने की आदत है तो सबसे बड़ा problem यह है कि वो dip tray की वज़े से आप आपके मटके को directly water purifier से नहीं बर सकते है तो उस case के लिए अगर आपको मटका बरना ही है तो फिर आपको इस dip tray को निकाल देना प पड़ेगा उसके बाद आप उसको मटके को directly बर पाएंगे बड़ उस case में आप फिर dip tray को use नहीं कर पाएंगे तो यह dip tray का एडवांटेज तो हमने देखा ही ता इसकी वज़े से एक डिस अडवांटेज भी हमें मिलता है उसके बाद अगली जीच जो इसके अमें थोड़ ग्लास तो रख सकते हैं लेकिन अगर आप पानी का बॉटल बर रहे हैं तो 500 ml से बड़ा बॉटल आप उस पर प्लेस नहीं कर सकते हैं अगर उससे बड़ा बॉटल आपको बरना है तो इसको आपको हाद से पकड़ के ही रखना पड़ेगा और फिर आपको टैप चालू करक उसको पकड़ के पकड़े-पकड़ेगी बरना पड़ेगा तो यह एक चीज मुझे थोड़ी सी इंकन्विनेंट लगी कि 500 ml से बड़ा बॉटल आप उस जगह पर नहीं रख सकते हैं एक जो चीज इसमें मुझे मिसिंग लगी वो यह है कि कमपनी ने इसके अंदर किसी भी तो आजकल बाकी की जो कंपनी जो अपने वाटर प्यूरिफायर जाते हैं तो वह उस तरह कोई भी फिल्टर इसमें इंक्लूट नहीं किया है तो वह एक चीज मुझे इसमें मिसिंग लगी और लास्ट चीज इसके बारे में जो मुझे फील होती है वो यह है कि क्योंकि A.O. Smith जो है वो पिछले एक साल से ही वाटर प्यूरिफायर बेच रही है तो जो बाकी की पुरानी कंपनीज है याने की एक्वागार्ड है, कैंट है या लिव प्यूर है उस तरह की जो कंपनीज है उसके मुकाबले A.O. Smith का जो नेटवर्क है वो रूरल एरिया के अंदर थोड़ा कमजोर है तो आपको A.O. Smith का अगर वाटर प्यूरिफायर लेना है तो सबसे पहले आपको चेक कर लेना पड़ेगा कि आपके सिटी में क्या A.O. Smith का सर्विस सेंटर है या नहीं और वो आपको सर्विस दे पाएगा के नहीं अगर वो चीज हो उसके बा वहाँ पर कुछ जगह पर अभी भी इस तरह के इशू है कि वहाँ पर सर्विस सेंटर नहीं है तो वो चीज आप ज़रूर से चेक कर लें बिफोर परचेजिंग ए उसमिट्स वाटर पिरिफायर तो अलिन अल अगर बात करें तो I am really मेरी बात करूं तो मैं पूरी तरीके स कोई बहुत मेजर तकलीफ इसमें मुझे देखने नहीं मिली है और स्पेशली जो इसका हॉट यूवी का फीचर है जो हॉट वाटर फीचर है तो उसको मैं यूज कर रहा हूँ पिछली एक डेड़ महिने से तो अब लिटरली मुझे ऐसा फील हो रहा है कि अगर मैं कोई द एक्सिलेंट चॉइस रहेगी आपके लिए तो बस मुझे उमीद है कि जो भी इस वाटर प्यूरिफायर को रिलेटेड आपके मन में सवाल होंगे तो उसको मैं अड्रेस कर पाया हूँ इस वीडियो के अंदर लेकिन फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल रह जाता है या पासंद आया तो इसे जरूर से लाइक कीजेगा आपके फैमिली और फ्रेंड्स के दाशेर कीजेगा ताकि उनको भी एक अच्छा वाटर प्यूरिफायर मिल सके वैल्ली फोर मनी वाटर प्यूरिफायर उनको मिल सके और जैसे मैंने का अगर आपके मन में कोई भी सवाल है इस वाटर प्यूरिफायर को लेके या और कोई टेक रिलेटेट कोई रही है तो वो नीचे जरूर पुछेगा मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर और सबसे इंपोर्टन चीज अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही करिए गुट बाई